Archana Gautam और टीना दत्ता के बीच में हाल ही में हमने एक लड़ाई देखी थी। इशू था हाइजीन का, जहां पर टीना अपने आप को बहुत हाइजीनिक दिखाती है लेकिन अपना रूम ही साफ नहीं करती। आपने वो इशू देखा था एंड उसके बाद दोस्तों प्रियंका जो है उनकी हंसी नहीं रुक रही थी, क्योंकि जिस तरीके से अर्चना ने वो इशू उठाया उस इशू के चलते टीना दत्ता ने जो आलू गैस पर रखे थे वो आलू जल गए थे। तो किस तरीके से प्रियंका अंकित को ये सुना रही हैं, चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो सुबह सुबह अर्चना और टीना की लड़ाई हुई, जिसमें अर्चना ने कह दिया कि सुम्बुल तुम सबसे ज्यादा काम करती है और बेचारी उसी से सारा काम करवाते हो। उसके बाद जो है टीना और सुम्बुल आपस में भिड़ने लगे और अर्चना बाहर आ गई, जिस पर प्रियंका को बहुत ज़्यादा हंसी आ रही थी कि ये गई, इसने तीली लगाई, इसने बोला कि चौखटा यानी कि मुंह साफ करने से कुछ नहीं होता, रूम भी साफ करना पड़ता है, हमें डेंगू मलेरिया हो जाएगा यहाँ पर अगर तुम रूम इतना गंदा छोड़ोगे तो। जिस पर जो है प्रियंका हंस रही थी और अंकित को बता रही थी कि टीना जो है इसके पीछे पीछे आ गई captain के रूम में, यानी कि शिव के रूम में, और वहां पर आकर चिल्लाने लगी और पीछे आलू रख के आई थी गैस पे और वो सारे के सारे आलू जल गए। और अब ऊपर से सुम्बुल और टीना लड़ रहे हैं और देखो अर्चना बाहर बैठी है, जिस पर अंकित को भी हंसी आती है। तो दोस्तों आप सभी को क्या है इस पर कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।